हाय गाइस, आज हम गर्मियों के मौसम में इस तरह का ठंडा ठंडा Rasna बनाएंगे। ये ठंडा ठंडा Rasna बहुत ही सस्ते में, बिल्कुल हमारे बजट में और बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाता है। ये सॉफ्ट ड्रिंक है, इसमें एनर्जी प्रोटीन के साथ साथ विटामिन ए, विटामिन डी होते हैं। ये Rasna बहुत सारे flavour में आता है, जैसे कि पाइनएप्पल, लीची, मैंगो, लेमन, ऑरेंज। तो आज हम ये Rasna orange flavour में बनाने वाले हैं। आप किसी भी flavour का इस तरह का ये पैकेट लाकर इसी प्रोसीजर के साथ ये Rasna आप घर पे ही बहुत ही इजी बना सकते हैं। इसे बच्चों के साथ साथ बड़े भी बहुत ही चाव से पीना पसंद करते हैं। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं अपने ठंडे ठंडे Rasna की रेसिपी। आपका स्वागत है अपने YouTube channel Vaishali Indians recipes में। अपना Rasna बनाने के लिए यहाँ पे हमने ऑरेंज flavour वाला Rasna का छोटा पैकेट लिया है। इसमें आराम से 20-25 ग्लास Rasna के बनकर तैयार हो जाते हैं। इससे और भी बड़ा पैकेट आता है Rasna का, आप चाहे तो वो भी ले सकते हैं। उस बड़े पैकेट में Rasna के 30 से 35 ग्लास बनकर तैयार हो जाते हैं। तो चलिए हम फटाफट से अपना Rasna बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमने अपना Rasna बनाने के लिए ये बड़ा वाला बर्तन लिया है। इस बर्तन में हम 350 ML water लेंगे। इस पानी वाले बर्तन को हमने गैस पे चढ़ा दिया है और गैस की फ्लेम मीडियम कर दी है। ये देखिए अपना पानी थोड़ा गर्म हो गया है। इस पानी में हम 300 ग्राम Sugar ऐड करेंगे। अगर आप ये Rasna बनाने के लिए Rasna का कौन सा भी पैकेट लेंगे, छोटा या बड़ा, तो पैकेट पे इस साइड से water और Sugar का मेजरमेंट लिखा होता है। आप यहाँ से पढ़कर ये water और Sugar का मेजरमेंट ले सकते हैं। इसे इसी तरह से मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते रहेंगे जब तक कि अपनी Sugar पूरी तरीके से पानी में डिजॉल्व नहीं हो जाती। यानी इसे हमें तब तक चलाते रहना है जब तक कि चीनी इस पानी में अच्छे से घुल ना जाए। इसे चलाते हुए यहाँ पे लगभग 3-4 मिनट हो गए हैं। ये Sugar सिरप अच्छे से तैयार हो गया है। बस इससे ज़्यादा और हमें इसे नहीं पकाना है। इसी स्टेज पे हम गैस बंद कर देंगे और अपने इस Sugar सिरप को हम पूरी तरह से ठंडा कर लेंगे। ये पूरी तरह से ठंडा होने के बाद ही हम इसमें Rasna ऐड करेंगे। चलिए तब तक हम Rasna का पैकेट खोलकर देख लेते हैं कि इसमें क्या-क्या है। तो ये देखिए, इसे खोलने के बाद इसमें से ये दो सैशे निकले हैं। इसमें से एक सैशे में ये लिक्विड मटेरियल है और इस दूसरे सैशे में ये पाउडर मटेरियल है। इन दोनों ही पैकेट को हम ओपन करके इस Sugar सिरप में डाल देंगे। तो चलिए फटाफट से इस तरह से हम दोनों ही पैकेट को इस Sugar सिरप में ऐड करेंगे। लिक्विड सैशे और पाउडर सैशे दोनों ही हमने सिरप में ऐड कर लिए हैं। इसे इस सिरप में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और ऐसे ही यूनिक डिफरेंस वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इसे हम दूसरे बर्तन में छलनी से छान लेंगे ताकि चीनी में कुछ कचरा हो तो ऊपर आ जाए। तो यहाँ पे अपना ये Rasna पूरी तरह से बनकर तैयार है। अपने इस Rasna को हम इस बॉटल में Store करेंगे। इस बॉटल का मुंह थोड़ा छोटा है तो इस पे हम ये फनल सेट करेंगे। तो चलिए अपने इस Rasna को हम इस बॉटल में भर लेंगे।
तो ये देखिए, इस तरह से हम इस Rasna को बॉटल में भरकर पूरे दो महीने के लिए भी फ्रीज में Store करके रख सकते हैं। और जब भी आपको कुछ ठंडा पीने का मन करे तो आप मात्र दो मिनट में ये Rasna फटाफट से बनाकर पी सकते हैं। कैसे हम बनाकर देख लेते हैं। यहाँ पे हमने ये दो ग्लास लिए हैं। इन दोनों ग्लास में हम वन फोर्थ पार्ट ऑफ Rasna ऐड करेंगे। इसमें हम ये आइस क्यूब डालेंगे और ये three fourth part of chilled water add करेंगे। आपको अगर पसंद हो तो आप इस Rasna को सोडा के साथ भी बनाकर पी सकते हैं। इस Rasna में सोडा यूज़ करने से भी ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हो जाता है। तो ये देखिए, दो मिनट में अपना रिफ्रेशिंग ठंडा ठंडा Rasna बनकर तैयार है।
Rasna बहुत ही मीठा ठंडा ठंडा लगता है।
तो आप भी इन गर्मियों में इस तरह का ये ठंडा ठंडा Rasna बनाकर ज़रूर यूज़ कीजिएगा, आपको ये बहुत ही पसंद आएगा।
आइस क्यूब की वजह से ये बहुत ही।
तो चलिए मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video. Bye.